मैं संदीप कुमार मिश्रा आज आप लोगों के लिए एक छोटा सा प्रयास है, एक छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ, जिसके माध्यम से आपको मैं अल्तामीरा गुफा के बारे में समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। इसको आप लोग ध्यानपूर्वक शुरू से लास्ट तक पूरा वीडियो देखते हो तो मेरा पूरा विश्वास है कि अल्तामीरा से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आते हैं लगभग यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे। जैसे अल्तामीरा की बात किया जाए तो ये किस क्षेत्र में पड़ती है आपसे क्वेश्चन किया जाता है, तो वहाँ पर दो ऑप्शन आपको देखने को मिल सकते हैं। एक तो कैंटाब्रियन मतलब फ्रैंको कैंटाब्रियन क्षेत्र या कैंटाब्रियन क्षेत्र सेंटिलाना डेल मार, ये चीज़ दोनों पॉइंट आपको ध्यान देना है। अल्तामीरा गुफा की बात किया जाए तो ये आपके कहाँ पर है, स्पेन में है, ये भी आपको कंप्लीट होना चाहिए। अल्तामीरा गुफा की बात होती है तो यहाँ से जो सबसे विशेष चित्र है जिसको हम जंगली भैंसे के नाम से जानते हैं या आक्रामक भैंसे के नाम से जानते हैं या चार्जिंग बाइसन के नाम से जानते हैं, इत्यादि नामों से इसको हम पुकार सकते हैं। यहीं पर हम देखते हैं कि जो अल्तामीरा गुफा है उसमें किस प्रकार के पत्थरों का प्रयोग हुआ है, हम लोग किस प्रकार की वो पहाड़ी है। तो चूना पत्थर मतलब लाइम, हाँ लाइम स्टोन की बात हो रही है यहाँ पर, इसको आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर रेखाओं की बात की जाती है तो फीते की समान टेढ़ी मेढ़ी रेखाओं का प्रयोग किया गया है। अब बात है कि जो फीते की समान टेढ़ी मेढ़ी रेखाएं हैं वो जो हैं किससे बनाई गई, तो ये अंगुलियों से बनाई गई रेखाएं हैं जो फीते के फीते के समान टेढ़ी मेढ़ी हमें दिखाई पड़ती हैं। ये आपको बिल्कुल बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। यहाँ से आपसे दो पॉइंट पूछ सकता है क्वेश्चन के रूप में। एक तो फीते के समान टेढ़ी मेढ़ी रेखाओं का प्रयोग किस गुफा में हुआ है, अल्तामीरा, या अंगुलियों से बनाई गई रेखाएं कहाँ पाई जाती हैं, तो ये हम अल्तामीरा का नाम ले लेते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि इसकी खोज कब होती है, तो 1897 की बात है जब इसकी खोज होती है। मार्सिलोनो संज दे सातोला ये उस बालिका के पिता हैं जिसने इस गुफा को सर्वप्रथम देखा था, जिसका नाम था मारिया सातोला। जब मारिया सातोला जिस समय इस गुफा को देखा था तो उसकी उम्र थी आठ वर्ष। ये चीज़ भी आप क्लियर कर सकते हो। देखा जाए पूरे विश्व की बात की जाए तो अल्तामीरा एक ऐसी गुफा है जहाँ पर हमें सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक चित्र मिलते हैं। प्रागैतिहासिक वो भी मानव के द्वारा बनाए गए चित्र प्राप्त होते हैं। तो प्रागैतिहासिक मानव द्वारा विश्व में सर्वप्रथम चित्र बनाया गया। इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे पुटअप किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है कि यहाँ पर लगभग डेढ़ सौ चित्रों, चित्र हमें प्राप्त होते हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। लाल रंग की प्रधानता है, मतलब कि लाल रंग की बात होती है और प्रागैतिहासिक काल की बात हो रही है तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि लाल रंग जो बनाया जाता था वो गेरू से बनाया जाता था। तो किस रंग की प्रधानता हुई, लाल रंग या गेरू रंग, जो भी ऑप्शन में मिलता है उसे हमें बिल्कुल याद करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, प्रागैतिहासिक कला का सिस्टेन, सिस्टाइन चैपल किसे कहा जाता है? तो ये अल्तामीरा को कहा जाता है, ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। प्रागैतिहासिक कला का सिस्टाइन चैपल, एक सिस्टाइन चैपल नामक भित्ति चित्र भी है जिसको माइकल एंजेलो के लिए कहा जाता है, वो भी याद रख लेना। और प्रागैतिहासिक कला का सिस्टाइन चैपल पूछता है तो आप बेहिचक अल्तामीरा को टिक करेंगे। आगे देखा जाए, ये जो Altamira गुफा है प्यारे दोस्तों, उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में 1985 में विश्व विरासत में शामिल किया गया था इसको। 1985 में विश्व विरासत में शामिल किया जाएगा। यहाँ से एक चीज़ आपको और ध्यान देना चाहिए, जो चाहे इंडियन हो या पाश्चात्य हो, जो भी गुफाएं हैं जैसे अजंता, एलोरा, बाघ, सिगिरिया या विभिन्न प्रकार के मंदिर हैं, उनको भी विश्व विरासत की श्रेणी में शामिल किया गया है। तो कब किया गया है, इस तरीके से आपको नोट डाउन करना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऑनलाइन क्लास चल रही है, आप लोगों को जुड़ना जुड़ना है तो आप जुड़ सकते हैं। वन टाइम वन थाउजेंड रुपये आप पे करके आप इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें पूरा का पूरा पाश्चात्य कला करवाया जाएगा। यहाँ पर देखा जाए, आप एक काम और भी कर सकते हैं, मेरे मोबाइल नंबर पे फ़ोन भी कर सकते हैं, nine eight seven three five two three six five two, इस पर जो है आप संपर्क कर सकते हैं। आगे देखा जाए बेटा कि ये किस समय की गुफा मानी मानी जाती है, तो मैगडेलियन युग की मानी जाती है और बारह हज़ार ईसा पूर्व के यहाँ पर चित्र पाए गए हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। देखा जाए कि यहाँ के जो, यहाँ पर जो रंगों का प्रयोग हुआ है वो जानवरों की चर्बी में मिला कर के प्रयोग किया गया है, इसका भी प्रमाण यहाँ से मिलता है। इसी के साथ आपको मालूम होगा कि प्रागैतिहासिक कला में जिसमें रंग को घोलते थे, जो कटोरी होती थी वो किस चीज़ से बनाई जाती थी, तो जानवरों की जो, जानवरों का जो पुट्ठा होता था उसकी हड्डी के प्रयोग करके बनाया जाता था। ये आप लोग बिल्कुल कंप्लीट कर लेना। आपको क्लास अच्छी लगती है तो आप लोग इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।